अले दोस्तों मेरा नाम है निलसीज और PCPill Guide Series के और एक फीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस फीडियो में मैं आपको बताऊं लग के अगर आप अपने PC के लिए एक मोनेटर खरेतिना चाहते हैं तो कौन सा मोनेटर बेटर हुगा यहाँ पर मैं कोई मोनेटर रेकोमेंड नहीं करूँगा आपको सिंप्ली समझा दूँगा कि एक मोनेटर खरेतिने से पहले क्या क्या चीज़ों की ध्यान रखना पड़ता है तो दोस्तों चले देखते हैं तो दोस्तो एक monitor खरे दिने के समय जो चीज़ को आपको पहले देखना आपका वो है screen size and region दोस्तो अगर आप एक छोटा monitor ले रहे हैं तो वहाँ पर अगर आपका budget बहुत tight है तो आप 720p का monitor ले सकते हैं जैसे कि अगर आपका budget 3000 से 4000 है तो वहाँ पर आप 720p का monitor ले सकते हैं और वहाँ पर कुछ ज्यादा देखने की जरूरत नहीं बढ़ दिया सिर्फ जो response time है वो अगर आपको 10 millisecond से नीचे मिलता है तो आप उसको ले लीजे बस और यहाँ पर अगर आपका budget थोड़ा ज्यादा हुआ तो यहाँ पर आपको पहले देखना होगा screen size उसके बाद resolution दोस्तो आप पहले fix कर लिजे कौन सा screen size की monitor लेना चाता है अपने budget है जैसे कि मैं मानता हूँ 22 inch का monitor आप लेना जाते है तो वहाँ पर आप देखिए जो screen resolution है या फिर जो resolution आपको मिलता है वह क्या मिलता है अगर आप 18 inch से 22 inch या फिर 24 inch तक एक monitor लेते है तो वहाँ पर आप 1080 pixel का monitor लेजिए क्योंकि दोस्तो यहाँ पर यह जो screen size है इसमें 1080 pixel का resolution है बहुँ perfect है और यहाँ पर अगर आप 27 inch या फिर 32 inch का monitor लेना चाते है तो वहाँ पर at least आप 1440p जैसे की 2K या फिर 4K resolution देखिए दोस्तों यहाँ पर 27 inch या फिर 32 inch पर आप 1080 pixel पर मत चाहिए क्योंकि अगर आप एक बड़ा skin size पर एक छोटा picture को बड़ा करके देखते है तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा blurring मिलेगा तो यहाँ पर मेरा recommendation है अगर आप 24 inch के अंदर कोई भी monitor ले रहे है तो वहाँ पर at least 1080pixel का monitor लीजिए उसके बाद अगर आप 27 inch या फिर 32 inch पर जाना चाते है तो at least आप 2K या फिर 4K resolution लीजिए उसके बाद दोस्तों जो second चीज़ को आपको सबसे ज्यादा ध्यादा देना होगा वो है panel type दोस्तों यहाँ पर screen पर कौन सा panel मिलता है यह आपको देखना होगा दोस्तों अगर आप एक model खरीदते है तो यहाँ पर आपको 3 type का panel मिलता है एक है TN panel एक है IPS panel और एक है VA panel तो दोस्तों यह panels होते किया है और इसमें क्या अच्छा होता है और क्या बूली चीज़े होती है मैं आपको बता देता हूं तो दोस्तों सबसे पहले आते है TN panel पर दोस्तों यह जो TN panel है यह डिजाइन किया गया है बहुत budget user के लिए या फि आपको मिलता है TN panel उस पर वहाँ पर आपको बहुत अच्छे refresh rate मिलता है कम प्राइम में मतलाग यहाँ पर अगर आप 15,000 रुपी स्पेंट करते हैं तो आपको 165 हर्च का एक पैनल मिल जाएगा और यहाँ पर अगर आप 4000 या 5000 या 5000 स्पेंट करते हैं तो आपको 60 हर्च का मिल जाएगा और यहाँ पर दोस्तों जो गेमिंग मोनेटर होते हैं TN panel पर जो 165 या फिर 144 हर्च पर होती है वहाँ पर जो आपको रेस्पोंस टाइम मिलता है वो बहुत ही अच्छी मिलता है जैसे कि 1ms, 2ms, 3ms, 4ms ऐसे मिलता है तो यहाँ पर जो चीजे बुरी मिलता है आ या फिर उस साइट से देखते हैं तो यह बहुती बुरी मिलता है आपको TN panel पर तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपका बजेट बहुत टाइट है या फिर आप एक गेमिंग मोनेटर चाहते हैं जहाँ पर हाई रुक्रेस रिट चाहते हैं और एक बजेट में चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत चीज़े बेनफिक दोस्तों एक आपको चीज़े अच्छी मिलता है जो वेविंग एंगल से इस साइट उस साइट से बहुत अच्छी मिलता है और अगर यहाँ पर रिक्रेस्ट की बाद करें आई-पेस पर जितने पैसे लगाएंगे उतना आच् तो basically यहाँ पर अगर आपका budget 8000 से 12000 है तो आप एक IPS पैनल के साथ जाएए जहाँ पर आपको 60 to 75 Hz का एक monitor मिल जाएगा और यहाँ पर basically जो response time होता है वो है 4 to 5 MS होता है और दोस्तो जो तीसरा पैनल आपको मिलता है वो है VA पैनल दोस्तों यह जो VA पैनल है यह आता है TN पैनल और IPS पैनल के बीच में दोस्तों यहाँ पर जो VA पैनल में आपको color accuracy मिलता है बोर जो TN पैनल से अच्छा मिलता है पर IPS पैनल से कम मिलता है यहाँ पर जो आपको viewing angles मिलता है बोर TN पैनल से थोड़ा अच्छा मिलता है पर IPS से थोड़ा कम मेंता है और यहाँ पर जो refresh rate है वो दोस्तों आप जितना पैसे लगाएंगे जितना चाहेंगे उतना आपको मिलेगा ठीक है तो यह होता है VA panels तो यहाँ पर simply एक चीज आप क्लियर कर लीजिए यहाँ पर अगर आपका system बहुत अच्छा frame निकलता है मतलब तो आप एक टीन पैनल गेमिंग मोनिटर के साथ जाएंगे जिसका refresh rate 120Hz, 144Hz या फिर 165Hz है और या फिर अगर आप एक content creator है जहाँ पर आपका design का काम होता है graphics का यह अफिर editing का तो आप एक IPS पैनल के साथ जाएंगे उसके बाद आते हैं दोस्तों response time यह response time होते किया है यह मैं मैं आपको नहीं समझाँगा बैट बेसिकली आपको मैं एक चीज़ बताते तो अगर आप एक monitor लेते हैं basic monitor बहुत कम budget है तो आप वहाँ पर देखिए जोरी response time है वो 10ms से कम हो यहाँ पर अगर 10ms से उपर जाते हैं तो आपको pictures थोड़ा सा blurry blurry दिखाएगा और अगर आप ए IPS monitor ले रहा है तो वहाँ पर आपको जो response time मिलता है वो है 4-5ms और यहाँ पर TN panel में भी बहुत सारे response time मिलता है जैसे कि 1ms, 2ms, 3ms, 4ms तो यहाँ पर MS जितना कम हो उतना अच्छा है तो दोस्तो आप इस वीडियो का आप देखने का बात आप समझ गया होंगे कि एक monitor लेते है तो आपको ध्यान देना होगा तो दोस्तो आगर आपको वीडियो पसंद आती है तो like कर दीजे, share कर दीजे अपने दोस्ते की सार और अगर कोई doubt है तो मुझे comment में बताइए तो दोस्तो मिलता है अगरे वीडियो बात अपते बिले statement आप पेसा होंगे